दो अक्टूबर को तीन मूवीज रिलीज हुई और मिस्टर कोमल नाटा है बहुत बड़े फिल्म ट्रेड के हैं आप जानती होंगी उन्होंने कहा है कि दे नैश्टनल होलिडे आफ सेकेंड अक्टूबर सौ अर्निंग आफ ओवर वन ट्वेंटी करोर रेकॉर्ड बाइ थी मूवीज अब जब देश में एकॉनमी थोड़ी साउंड है तभी तो एक दिन में 120 करोड रुप्या रिटर नाता है एक दिन में लोग फिल्मों पर 120 करोड फूग दे रहे हैं और आप कहते हैं देश की अर्थवेवस्ता की रफ्ता सुस्ट पड़ गई है अब जब देश में एकॉनमी थोड़ी साउंड है तभी तो एक दिन में 120 करोड रुप्या रिटर नाता है मुंबई में पत्रकारों के बीच केंद्री मंत्री रविशंकर प्रसाद ने न सर्फ अर्थवेवस्ता की सुस्ती को खारिच किया बलकि बेरोजगारी पर राश्ट्रे नमूना सर्वेक्षन कार्याला यानी एन एस एस ओ की रिपोर्ट को भी गलत बता दिया रिपोर्ट में कहा गया था कि साल 2017 में बेरोजगारी की दर पिछले 45 साल में सबसे ज्यादा रही अच्छा कि मैं उस रिपोर्ट को गलत कहता हूं और पूरी जिम्वारी के साथ ने से सोने जो मैंने इतनी आकड़े बताय उसको उसमें रखा है मैंने आपको दस नंबर बताये सब प्रामानिक नंबर है एक नहीं है उनके रिपोर्ट में क्यों नहीं है इसलिए कुछ लोगों ने योजना बद तरीके से उसको मिस्लीड करने की कोशिश की थी अर्थवस्ता के दुरूस्त होने को लेकर प्रसाद की टिपड़ी ऐसे वक्त में आई है जब वैश्वीक प्रतिसपर्दा सूचकांग 2019 में भारत 10 इस्थान फिसल कर और 60 वे पाइदान पर आ गया है आद्योगिक सूचकांग अगर्थ मा में एक दश्मलो एक प्रतिशत नीचे आ गया जो कि पिछले साथ साल के दौरान सबसे कमजोर प्रदेशन रहा है यही वज़ा है कि प्रसाद के बयान ने विपक्षपो हमले का मौका दे दिया है यूपीय सरकार में मंत्री रहे रिसनिता जैराम रमेश ने ट्वीट कर कहा चीन के प्रदार मंत्री ली केकवियांग ने अर्थ विवस्ता की सेहत को रेल भाड़ा उर्जा खपत और बैंक कर्च से मापने की कसोटी देकर केकवियांग सूचकांग बना डाला लेकिन हमारे दूर संचार मंत्री रभी शंक कर गया है एक परसंट से जादा लोगों की नौकरियां जा रही है कारखाने बंद हो रहे हैं वेतन खत्रे में लोगों का खूचर खत्रे में और मंत्री महोदे कहते हैं कि पिक्चरों का कलेक्शन बढ़ रहा है यह हास्सेपद नहीं है ना कि यह गैर जिम्मेदाराना बया है यह असफवेद अंशील है और इसके लिए लोग इस सरकार को माफ नहीं करेंगे क्योंकि मंदी इस सरकार की बनाई हुई है इस पीज सीपिां महा सचीव सिता राम य्यचूरिे ने कहा कि बीजे पी की सरकार जनता की समस्या का मकौल उडाने का कोई मौका नहीं छोड़ती जबहं कि प्रतिक्रियास साफ है कि इस मुद्दे को वहर आसानी से छोड़ने वाली नहीं झाल झाल